हेलो एवरीवन, I hope कि सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ पालक पनीर की रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी बहुत ही बढ़िया और स्पाइसी सी बनेगी। तो इसे बनाएँ किस तरीके से, मैंने पालक ले लिया, टमाटर एक कट किया, प्याज को दो कट किया और लहसुन की कलियाँ ले लिया। इस तरीके से अच्छे से सारी चीज़ें क्लीन करके मैंने एक प्लेट में रख लिया। उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे, गैस पे चढ़ाएँगे, गैस को ऑन करेंगे। गैस को हाई फ्लेम पे नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। उसके बाद इसमें सबसे पहले पालक ऐड कर दें, पानी ना ऐड करिएगा। पालक ऐड करने के बाद ऊपर से इस तरीके से टमाटर डाल दें। टमाटर के बाद आप इसमें प्याज डाल दें। प्याज डालने के बाद आप इसमें लहसुन की कलियाँ और इसके बाद आप चाहें तो दो तीन काजू और दो बादाम ऐड करके इसे अच्छे से पका लें। जब ये बिल्कुल अच्छे से पक जाएँगे ना, तो ये जो पालक आपको दिख रही है कि इतनी सारी पालक ऐड कर देंगे बट हमारे बच्चे नहीं खाएँगे, आप यकीन नहीं मानेंगे। एक बार मेरी तरह बना के देखिए, आपके बच्चे उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे। इस तरीके से जब पालक पक जाती है ना, तो बिल्कुल आप एक पाव के आसपास लेंगे, आधा किलो लेंगे तो वो बहुत ही कम सी हो जाती है और आपको देख के खुद ही लग रहा होगा। जब इस तरीके से पक जाए तो इसे हल्का सा प्लेट में निकाल के ठंडा कर लें। ठंडा होने के बाद इसे हम क्या करना है वो तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, इसके बिल्कुल भी ना करिएगा, बहुत ही अमेजिंग सी वीडियो है। तो इसे हम इस तरीके से मिक्सी के जार में लेके इसे ट्रांसफ़र करके हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। जब इसका पेस्ट हम बना लेंगे कुछ इस तरीके का, बिल्कुल बारीक स्मूथ सा होना चाहिए। इस तरीके से बनने के बाद फिर कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हमें तड़के खड़े मसाले कुछ ऐड करने हैं। तो तड़के में हम ये रतन जोत मार्केट में मिलता है, तेज़पत्ता, जीरा, मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा लेके इस तरीके से तड़के थोड़े से ब्राउन कर लेंगे। और तीखा आपको जितना चाहिए उस हिसाब से आप मिर्च ले सकते हैं। अदरक का मैंने कूट लिया था, वो भी इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया। जब तड़के हमारे अच्छे से चटक जाएँगे, बिल्कुल ब्राउन से हो जाएँगे, तब हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया हुआ है वो इसमें ऐड करेंगे। तो पेस्ट हमारे जो प्याज, टमाटर, लहसुन की कलियाँ, पालक, इन सारी चीज़ों के बने हुए हैं, इसमें ऐड करके अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तड़कों में अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। जब ये अच्छे से मेल्ट करने के बाद जब ये पकना शुरू करे, जैसे कि उबाल आने लगे, तब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब ये बिल्कुल बढ़िया से हम इसे मेल्ट कर दिए हैं, मसाले इसमें ऐड करेंगे। मसालों में सबसे पहले हम ऐड करेंगे राजेश मसाला, जो मार्केट में आपको मिल जाएगा। उसके बाद मैं घर का खड़ा मसाला, पिसा हुआ गरम मसाला घर पे खुद बनाती हूँ, उसे ऐड किया। उसके बाद हल्दी पाउडर एक एक चम्मच सारी चीज़ें ले लेनी है। उसके बाद हम इसमें ऐड कुछ भी नहीं करेंगे। अगर आपको ऐड करना है तो थोड़ी सी, जैसे मैं अभी ऐड करूँगी, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दूँगी। बहुत सारे लोग ढेर सारी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करते हैं या फिर अलग से आते हैं मिर्च जो कलर लाते हैं तो वो मैं कुछ भी नहीं ऐड करूँगी, बस हल्का सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करके एक कप पानी ऐड कर दूँगी। वो भी जिस कप से आप चाय पीते हैं। आपको इस तरीके से मेज़रमेंट वाले कप से मैंने नहीं बताया, अगर आप जिस कप से चाय पीते हैं उसी कप से पानी ऐड कर दें। उसके बाद पनीर ऐड करके आपको इसे अच्छे से ढक देना है। तो पनीर ऐड करने के बाद एक बार सारी चीज़ें अच्छे से मेल्ट कर दें ताकि पनीर पे भी कोटिंग मतलब अच्छे से ऊपर से हो जाए। उसके बाद प्लेट लगा के, ढक्कन लगा के हम इसे ढक देंगे। आप चाहे कढ़ाई में बनाएँ, चाहे बाउल में या फिर कुकर में। अगर कुकर में बना रहे हैं तो ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद एक सीटी आपको लगानी है। अगर आप कुकर में नहीं बना रहे हैं, कढ़ाई में बना रहे हैं तो बिल्कुल मेरी तरह बिल्कुल इस तरीके से एक एक स्टेप ध्यान देना है। फिर आप ढक दें, इसे पाँच मिनट तक पकाएँ। पाँच मिनट के बाद आप एक बार ढक्कन हटा के फिर से चला लें। जब ये फिर से चलाने के बाद कुछ इस तरीके का आए तो इसमें हम दो चम्मच दूध के ऊपर की मलाई ऐड कर देंगे। अगर आपके पास मलाई ना हो तो इसकी जगह आप एक चम्मच घी ऐड कर सकते हैं। घी भी ना हो तो आपको कोई टेंशन नहीं, आप इस तरीके से भी ये बहुत ही यमी बनते हैं। तो मेरे पास थी दूध की मलाइयाँ तो मैंने इसे ऊपर से इस तरीके से ऐड कर दिया। अगर मलाई ना हो तो आप एक चम्मच दही ऐड कर दें। तो इस तरीके से ऐड करने के बाद फिर से हम दो तीन मिनट पकाएँगे और इस तरीके से चला लेंगे। चलाने के बाद क्या होता है कि मलाई की सारी मिश्रण जो होते हैं हर तरफ मेल्ट हो जाते हैं। जब इस तरीके से पका लेंगे तो ये हमारी रेसिपी बिल्कुल बढ़िया सी बन के तैयार। तो हम इसकी प्लेटिंग कर रहे हैं। देखिए आप, इतना प्यारा बना हुआ था। बट बच्चे को मैंने सबसे पहले मैंने अपने बेटे को चखाया, जब उसे मैंने दिया, जब वो बोल देता है मेरे घर में कि मम्मा ये सबसे अच्छी चीज़ बनी हुई है ना, तो मैं समझ जाती हूँ कि मेरी रेसिपी सच में अच्छी बनी हुई है। यकीन नहीं आता तो इस रेसिपी को एक एक स्टेप मेरी तरह फॉलो करिए और वीडियो बनाइए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब इसलिए कह रही हूँ ताकि हर तरह की नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए अगली वीडियो में दोबारा फिर कुछ नया लेके मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।